Rajasthan सरकार का सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग जो है वो हर साल Ambedkar DBT Voucher Scheme कुछ छात्रों को देता है। तो बेसिकली ये जो स्कीम होती है, योजना होती है, वो सभी जिला मुख्यालयों पर संचालित सारे ग्रेजुएशन स्नातक एवं स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएशन जो कॉलेजेस हैं उनमें एकेडमिक कोर्सेज, शैक्षणिक पाठ्यक्रम जिनमें आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स होती है, उसके राजकीय महाविद्यालयों में अध्ययनरत छात्र केवल बालक के लिए जो घर से दूर रहकर किसी दूसरी जगह पर कमरा किराए पर लेकर पेइंग गेस्ट के रूप में रहता है, उसके अध्ययन वहाँ अध्ययन करता है, उसके आवास, भोजन और बिजली पानी जैसी जो सुविधाएं होती है जिनका वो खर्च करता है वहाँ रहने पर, उसका पुनर्भरण इस योजना में किया जाता है। इसके अंदर जो स्टूडेंट है वो बेसिकली उसने कॉलेज की एडमिशन ले रखी है, वहाँ से लेकर अगले साल मार्च माह तक प्रति माह दो हज़ार रुपये जो है वो अधिकतम दस महीने के लिए दिए जाते हैं। अब इस योजना का संचालन जो है वो इस सेशन में दो हज़ार तेईस चौबीस के अंदर भी अध्ययनरत छात्रों के लिए दिया जाने वाला है, दिया जा रहा है, फॉर्म भरे जा रहे हैं। योजना किन के लिए है, इस योजना का लाभ कौन स्टूडेंट ले सकते हैं? तो basically S C, S T, O B C, M B C, E W S, minority के जो छात्र होते हैं जो कि गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर ग्रेजुएशन, स्नातक या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन स्नातकोत्तर कक्षाओं में रेगुलर स्टूडेंट है, उन्हीं को दिया जाएगा। अब इसके अंदर स्लॉट्स होते हैं। फिलहाल ये पचपन सौ विद्यार्थियों के लिए रहने वाली स्कीम है। इस योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति एससी के पंद्रह सौ, अनुसूचित जनजाति एसटी के पंद्रह सौ, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के साढ़े सात सौ, अति पिछड़ा वर्ग साढ़े सात सौ स्टूडेंट, आर्थिक पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस के पाँच सौ छात्र और जो अल्पसंख्यक वर्ग माइनॉरिटीज़ होती हैं जैन, पारसी, बौद्ध, सिख, ईसाई, मुस्लिम, इनके 500 स्टूडेंट्स को दिया जाता है। तो कुल मिला के ये पचपन सौ विद्यार्थियों को दी जाने वाली स्कीम है, योजना है। और ये हमने इसका क्राइटेरिया देखा है किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट्स को ये मिलता है। अब जो योजना होती है उसके लिए छात्रों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको वेबसाइट जो है वो S J E dot Rajasthan dot gov dot in पर लिंक मिल जाएगा, पी डी एफ्स मिल जाएंगी, कुछ पी डी एफ्स नीचे डिस्क्रिप्शन में भी शेयर की जाएंगी, आप वहां से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और नज़दीकी ई मित्र या सी एस सी की हेल्प से आप ये फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ कहा भी गया है, पॉइंट नंबर सिक्स देखिए, तो योजना के अंतर्गत जो इच्छुक छात्र हैं वो ई मित्र या फिर स्वयं की S S O I D के माध्यम से उक्त पोर्टल पर जन आधार कार्ड होना जरूरी है के माध्यम से S S O dot Rajasthan dot gov dot in या फिर S J M S dot Rajasthan dot gov dot in पर जो आवेदन किए जाने वाले हैं, जो फॉर्म अवेलेबल हैं, उनके द्वारा अपना फॉर्म भर सकते हैं। डिटेल्ड गाइडलाइंस जो है वो S J E dot Rajasthan dot gov dot in पर उपलब्ध है। ये वेबसाइट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और कुछ पी डी एफ्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब योजना का आवेदन पत्र प्राप्त करने का कार्यालय, तो बेसिकली जो छात्र अभी करंट में जिस राजकीय महाविद्यालय में पढ़ाई कर रहा है उस महाविद्यालय के द्वारा ऑनलाइन प्राप्त आवेदन पत्रों की गहन जांच कर आवेदन पत्र स्वीकृतकर्ता अधिकारी विभागीय जिला अधिकारी को भिजवाया जाएगा। तीन प्रोसेस होंगे। पहला, स्टूडेंट्स को ई मित्र या सी एस सी से जाके अप्लाई करना होगा, या ऊपर पॉइंट नंबर छः आपने देखा ही होगा, उसके द्वारा अप्लाई करना है। उसके बाद उन फॉर्म्स को कॉलेज में फॉरवर्ड कर दिया जाएगा ऑनलाइन मोड में। कॉलेज उनको चेक करेगा, छटनी करेगा, फिर वहाँ से कॉलेज उन फॉर्म्स को विभागीय जिला अधिकारी को प्रेषित कर देगा जो कि स्वीकृतकर्ता अधिकारी होंगे। अब स्वीकृतकर्ता अधिकारी जो है वो शिक्षण संस्थाओं से प्राप्त जो फॉर्म उनको मिले हैं ऑनलाइन, उन फॉर्म्स की ऑनलाइन स्वीकृति कर जो निर्धारित राशि दो हज़ार रुपये प्रति माह है वो छात्रों के खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाएगा। मतलब आपके अकाउंट नंबर में सीधा पैसा या आपके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा आ जाएगा। पॉइंट नंबर आठ देखा क्या आपने, जो स्वीकृतकर्ता अधिकारी है उसको भी कुछ अधिकार दिए गए हैं। तो योजना के अंतर्गत जो लाभान्वित किए जाने वाले जिलेवार, वर्गवार एवं संकायवार, संकाय मतलब आर्ट, साइंस, कॉमर्स, लक्ष्यों के अनुरूप नियमानुसार स्वीकृति संबंधित उप निदेशक, सहायक निदेशक, जिलाधिकारी, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा जारी की जाएगी। भुगतान की प्रक्रिया, आपको पेमेंट कैसा होगा, तो आपको पेमेंट जो है वो मासिक, मंथली या प्रतिमाह भुगतान किया जाएगा। हर महीने दस महीने, हर महीने दो हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आएंगे जो कि दस महीने लगातार रहेंगे। अभी जो इसकी लास्ट डेट है वो 31 अगस्त 2023 है। तो आप 31 अगस्त 2023 से पहले ये फॉर्म अप्लाई कर दें या 31 अगस्त 2023 तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बट इन फ्यूचर अगर आप ये वीडियो 31 अगस्त 2023 के बाद देख रहे हैं तो एक बार ये वेबसाइट जरूर चेक कर लें। कई बार गवर्नमेंट जो होती है वो स्कीम्स में जो फॉर्म भरने की डेट्स है उनको बढ़ा देती है, तो हो सकता है डेट्स बढ़ जाए, बट बेटर रहेगा अगर आप ये वीडियो अभी देख रहे हैं तो first come first fill up the form कर दीजिएगा। अब ये स्कीम थी जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं और वीडियो को उन कैंडिडेट्स के भी साथ शेयर कर सकते हैं जो इस योजना के अंतर्गत अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई प्रश्न होता है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आप सभी एस वाई जी एन सब्सक्राइबर्स को शुभकामनाएं।